Hello and welcome back to our channel friends. आज के इस वीडियो में हम लोग जाने वाले हैं शिवाजी नगर एंड एक्सप्लोर करने वाले हैं shivajinagar bus stop वाली गली। तो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट, बट उससे पहले करते हैं एक छोटा सा डिस्कशन। जैसे आप देख रहे हो मैंने यहाँ पे स्क्रीनशॉट्स लगाया है, मेरे प्रीवियस वीडियोस पे कमेंट्स आ रहे हैं ताकरात है इबादत करो। देखिए जो भी मैं इबादत करती हूँ या नहीं इबादत करती हूँ मैं आपको तो बताकर नहीं करूँगी, राइट। एंड मैं बाहर जा रही हूँ, वीडियो बना रही हूँ, तो that is my work, that is a part of my work. कोई जाता है दुकान खोलता है रात में, कोई होटल में शेफ का काम करता है रात में, that doesn't mean अपना काम धंधा छोड़कर रात में इबादत में ही बैठ जाएंगे सब लोग, राइट। यस, इबादत करना है, I am not denying for that, मगर आप क्या कर रहे हो? मैं तो जा रही हूँ आधे घंटे में वीडियो बनाकर वापस आ जा रही हूँ। आप क्या कर रहे हो? रात रात भर आप वीडियोस देख रहे हो यूट्यूब पे। यूट्यूब के वीडियोस देखना रमज़ान में ताकरात में जायज़ है, but I going out making videos and posting it, that is not allowed. देखिए मैं ऑलमोस्ट ऑल the comments को रिप्लाई करती हूँ, तो यहाँ पे भी मैंने किया है। मेरे कमेंट्स देखकर कोई दूसरों को और भी ज़्यादा गुस्सा आ गया है। ऐसा बताइए मैंने इन कमेंट्स में क्या लिखा है जो आप लोगों को गुस्सा आ रहा है? क्या मैं अपने खुद के वीडियोस पे कमेंट्स भी नहीं कर सकती? बताइए। जब मैं ये वीडियो एडिट कर रही थी तो मेरे दूसरे वाले वीडियो पे और एक कमेंट आया था कि be humble and respectful towards your viewers या जो भी। तो I don't understand, अगर जवाब देना is not being respectful then what should I do? I am telling जो सही बात है, अगर आपको गलत लग रही है I can not help it. Anyways यहाँ पे देखिए हम पहुँच गए हैं शिवाजी नगर एंड यहाँ पे सच्ची में मेरा मूड ही नहीं है वीडियो बनाने का। I always want to give kind of updates to my viewers के उनको कहाँ पे क्या चीज़ मिल सकती है, उनका टाइम कहाँ से सेव हो सकता है, रोज़ेदारों का you know घूमना फिरना कम हो जाएगा अगर मैं वीडियोस में जानकारी दे दूंगी कि कहाँ कहाँ एग्जैक्टली क्या चीज़ मिलती है। But seriously after reading all the comments, after all this, मुझे मूड ही नहीं होता बनाने का यार। व्यूवर्स कुछ भी कमेंट कर दे, मगर अगर हमने हमारे डिफेंस में थोड़ा सा भी कमेंट कर दिया ना तो we are being targeted. Anyways, I have to accept it because if I want to be on social media, if I want to be famous, then this is all a part and parcel of getting famous. तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए पानी पूरी खा लीजिए और अपना मूड सही कर लीजिए एंड यहाँ पे थोड़ा मेकअप लगा लीजिए एंड uh, यहाँ पे आपको फैशन ज्वेलरी भी मिल रही है। स्ट्रीट मार्केट आप देखते चलिए, ये सारा you know twenty thirty rupees में आपको यहाँ पे मिल रहा था। बिल्कुल ही मैं आपको थोड़ा भी साउंड यहाँ पे नहीं बता पाऊंगी क्योंकि बहुत ही ज़्यादा नॉइजी था यहाँ पे आज, तो वॉइस ओवर ही करना पड़ रहा है मुझे यहाँ पे। देखिए अगर आपको मेरे चैनल पर सब्सक्राइब करना है तो आप कर सकते हो। मैं इसी तरीके के फालतू के travel shopping and dining updates देती रहती हूँ।
रात रात भर घूमते रहती हूँ ताकरात में and all and I am a very bad person. अगर आपको करना है तो कर दीजिए, नहीं करना है तो मत करें, that's all right. तो चलिए चलते हैं और आगे एंड चेक करते हैं क्या है इस मार्केट में। यहाँ पे देखिए आपको वन फिफ्टी रुपीज़ में कुर्तीज़ मिल रहे हैं। छोटे बच्चों के भी कुर्तीज़ इस वाले छोटे से स्टॉल में थे। यहाँ पे आपको बॉम्बे फालूदा, मैंगो मिल्क शेक, पिस्ता मिल्क शेक ये सारा मिल रहा है। यहाँ पे आपको देखिए ज्वेलरीज मिल रही है ऐसा। एंड हम अभी भी ये जो चर्च वाले बाजू वाली जो वॉल है उसी वॉल के तरफ वाले मार्केट में है। यहाँ पे देखिए आप ऑपोजिट वाले रोड पे भी आपको वहाँ पे भी मार्केट लगी है, इस तरफ वाले रोड पे भी मार्केट लगी है, दोनों साइड्स मार्केट लगती है। एंड टाइम की अगर मैं बात करूँ तो ये रात के ग्यारह बजे, ग्यारह सवा ग्यारह बजे का आसपास है। बच्चों के कपड़े देखिए यहाँ पे आपको बच्चों के कपड़े फाइव हंड्रेड रुपीज़ से स्टार्ट होते हैं। It goes on up to eight hundred to thousand rupees. यहाँ पे देखिए ये थर्टी थर्टी रुपीज़ वाला स्टॉल है जहाँ पे आपको डिफरेंट काइंड ऑफ इयरिंग्स मिल रहे हैं। मैं अपने चैनल में लोगों को इसलिए रात में आने के लिए सजेस्ट करती हूँ क्योंकि रात में धूप नहीं होती। सुबह में आप रोज़ा रखते हो तो रोज़ा रखकर इबादत करें, आराम करें एंड रात में निकलिए क्योंकि रात में ठंडा ठंडा आप आसानी से शॉपिंग कर पाओगे एंड आसानी से आपको थकान नहीं होगी। मुझे क्या पता था मेरे इन बातों का, इन सजेशंस का लोग कुछ गलत ही मतलब निकाल लेंगे एंड ऑल। एनीवेज चलिए जाने दो, who cares for it right now. आप सिर्फ वीडियो एंजॉय करें। वैसे भी मैंने आपको बहुत ही ज़्यादा पका दिया है। मेरे जो जेन्युइन व्यूअर्स है, जेन्युइन फॉलोअर्स है, उनको तो मैंने आज सच्ची में बहुत ही ज़्यादा पका दिया है। जो ट्रोलर्स है उनको तो मज़ा ही आ गया होगा मेरा इस भड़का हुआ रूप को देखकर। देखिए ये वाली मार्केट में आपको ज़्यादा बार्गेन नहीं होता, ऑलमोस्ट एवरीथिंग यहाँ पे फिक्स प्राइस पे होता है, जैसे कि two fifty, three fifty, one fifty fix price पे होता है। यहाँ पे देखिए church on the left hand side, अगर यहाँ से जाओगे तो आपको फूड स्ट्रीट मिलेगा, सीधा जाओगे तो और भी बहुत सारा मार्केट मिलने वाला है। यहाँ पे देखिए आपको छोटे बच्चों के कपड़े मिल रहे हैं, इनकी कीमत थी सिर्फ ढाई सौ, तीन सौ रुपये। एंड अगर आपको ऐसे ख़रीदने हैं तो आप ख़रीद सकते हो यहाँ पे। एंड और सीधा जाओगे आप तो यहाँ पे देखिए दुकानें ही दुकानें आपको दिखाई देंगी, readymade tops, readymade leggings, shirts, pants and undergarments and ये सारे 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 आपको यहाँ पे आ, हर एक आ, जो चीज़ आपको ख़रीदनी है वो सारा ये स्ट्रीट मार्केट में मिल जाएगा। देखिए जो मुझे पता चली है बात के यहाँ पे रात में तीन बजे तक भी दुकानें आजकल खुली मिल रही है। तो अगर आप चाहते हो आना तीन बजे आ सकते हो। I am not forcing anybody, I am not telling anybody ताकरात छोड़कर आइए यहाँ पे। तो आप देख लीजिए, सुबह में आना चाहते हो सुबह में आइए, रात में आना चाहते हो रात में आइए। I am just giving you a small information कि यहाँ पे इतने टाइम तक दुकानें हैं। यहाँ पे देखिए ये पर्सेस कुछ टू हंड्रेड में मिल रहे थे। एंड यहाँ पे देखिए आमिनी का सीज़न आ चुका है, आप खरीद सकते हो आमिनी, ककड़ी एंड ऑल। एंड यहाँ पे और हम आगे जाएंगे तो हमें यहाँ पे मेंस के, बॉयज़ के भी यहाँ पे कपड़े दिख जाएंगे। अगर आपको लेना है ऐसे तो आप ले सकते हो। एंड खाने पीने की भी चीज़ें आपको रास्ते भर में थोड़े थोड़े छोटे मोटे मिल जाएंगे। अगर आप खाते पीते जाना चाहते हो तो भी खाते पीते जा सकते हो। देखिए, मुझे अब तक की सबसे बेस्ट स्ट्रीट शॉपिंग लगी वो है लाल मस्जिद वाली। वहाँ पे आपको इन वन लेन आपको हर एक चीज़ from household crockery to everything, कपड़े वपड़े एवरीथिंग मिल जाएगा। That is the best market. Okay, अगर आप जाना चाहते हो तो जा सकते हो। वीडियो भी चेक कर ले सकते हो कि आपको वहाँ पे क्या क्या मिलने वाला है। वीडियो हमारे चैनल पर ही मिल जाएगा। इस वाली मार्केट में सिर्फ चप्पल, जूता, कपड़ा, इसके अलावा और कुछ नहीं मिलने वाला। आपको घर की क्रॉकरी एंड पर्दे वर्दे लेना है तो आप जा सकते हो लाल मस्जिद। लाल मस्जिद के पास बुरखे भी मिल जाएंगे। अपार्ट फ्रॉम that हमारे चैनल पर फेमिना वाली गली वाला भी वीडियो मिल जाएगा, गुलशन के गली वाला भी वीडियो मिल जाएगा। अगर आपने अभी तक वो चेक नहीं किया तो आप प्लीज़ उसे चेक कर सकते हो। एंड अगर आपको उससे थोड़ा भी फ़ायदा हो रहा है तो हम मेरे लिए दुआ करें, बस उतना ही मैं चाहती हूँ और कुछ नहीं चाहती आप लोगों से। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। हम पहुँच गए हैं towards the end of the lane. Left जाओगे तो आपको ताज होटल आएगा, राइट से जाओगे तो आपको जुमा मस्जिद वाला शॉपिंग एरिया मिल जाएगा। तो बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले व्लॉग में। Bye bye.